ओम शांति। सत्रह नौ दो हज़ार इक्कीस, आज के मीठे बाबा के मधुर महावाक्य। मीठे बच्चे, इस देह भान से मर जाओ, अर्थात इस पुरानी पति देह से प्रीत तोड़, एक बाप से सच्ची प्रीत जुड़ो। प्रश्न है, संगम पर तुम बच्चों की नेचुरल ब्यूटी कौन सी है? उत्तर है, ज्ञान के जेवरों से सदा सजे सजाए रहना, यही तुम्हारी नेचुरल ब्यूटी है। जो ज्ञान के जेवरों से सजे हुए रहते हैं, उनका चेहरा खुशी में फूल की तरह खिला रहता है। अगर खुशी नहीं रहती तो ज़रूर कोई देह अभिमान की आदत है, जिससे ही सब विकार उत्पन्न होते हैं। गीत है, महफिल में जल उठी शमा। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला है, कोई भी गंदी माना छीछी आदत नहीं डालनी है। जीते जी देह का भान छोड़ना है, फूल माफिक हर्षित रहना है। दूसरा, पारलौकिक बाप को फॉलो कर पावन बनना है, उनकी श्रीमत पर चलने की प्रतिज्ञा करनी और करानी है। वरदान, अपनी श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा शुद्ध वायुमंडल बनाने वाले सदा शक्तिशाली आत्मा भव। जो सदा अपनी श्रेष्ठ वृत्ति में स्थित रहते हैं, वे किसी भी वायुमंडल वाइब्रेशन में डगमग नहीं हो सकते। वृत्ति से ही वायुमंडल बनता है। यदि आपकी वृत्ति श्रेष्ठ है तो वायुमंडल शुद्ध बन जाएगा। कई वर्णन करते हैं कि क्या करे, वायुमंडल ही ऐसा है, वायुमंडल के कारण मेरी वृत्ति चंचल हुई, तो उस समय शक्तिशाली आत्मा के बजाय कमजोर आत्मा बन जाते हो। लेकिन व्रत की स्मृति से वृत्ति को श्रेष्ठ बना दो तो शक्तिशाली बन जाएंगे। स्लोगन है, गुणमूर्त बनकर सर्व को गुणमूर्त बनाना ही महादानी बनना है। ओम शांति।